तो फ्रेंड्स, आपको पता होगा कि pregnancy के दौरान हार्मोन चेंजेस होते रहते हैं, बहुत ही आम है और ये बदलाव होने भी ज़रूरी है हर महीने। तो दोस्तों, ऐसे में एक जो सबसे बड़ा बदलाव देखने को मिलता है वो है आपकी pregnancy में nipple का काला या भूरा होना। बहुत सी महिलाओं का एक क्वेश्चन होता है कि pregnancy के दौरान हमारे जो nipple है वो काले क्यों हो गए हैं, इसका कारण क्या है, क्या ये नॉर्मल है? तो बहुत से ऐसे लोगों का दावा भी है कि pregnancy के दौरान अगर आपके nipple काला हो जाता है तो आपको लड़का ही होगा और वहीं अगर आपका nipple भूरा होता है तो लड़की होगी। तो नमस्कार, आज मैं इन तमाम क्वेश्चन के आंसर इस vedio में क्लियर करने जा रही हूँ। तो दोस्तों, pregnancy के दौरान nipple का काला होना एकदम नॉर्मल है, इसमें पहली बात है आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं कि pregnancy के दौरान आपका जो nipple का रंग है वो काला या भूरा क्यों होता है। तो दोस्तों, उसका मेन रीज़न है वो है मेलानिन की मात्रा बढ़ने से। जी हाँ, pregnancy के दौरान एचसीजी हार्मोन बढ़ने पर मेलानिन की मात्रा बढ़ती है, जिसकी वजह से आपका जो nipple है वो बहुत ज़्यादा डार्क या बहुत ही ज़्यादा बुरा दिखने लग जाता है। तो ये एक हार्मोन चेंज की वजह से होता है, तो आप एकदम निष्फिक्र रहें। अब बात करते हैं कि मेलानिन होता क्या है। तो दोस्तों, मेलानिन एक पिगमेंटेशन है जो आपकी बॉडी के डार्केस्ट एरिया में पाया जाता है। तो जब मेलानिन की मात्रा हद से ज़्यादा बढ़ती है तो आपका जो डार्केस्ट एरिया होता है, जैसे आपका गर्दन हुआ, आपकी कोहनी हुए, आपका नाभि लाइन हुई, आपके nipple के कलर हुए, या आपका प्राइवेट पार्ट हुआ, या आपके अंडर आर्म्स हुए, तो इन एरिया को वो और ज़्यादा काला बना देता है। वहीं अगर आपका मेलानिन हार्मोन कम बन रहा है तो ऐसे में जो आपका जो डार्केस्ट एरिया है वो एकदम लाइट पड़ने लग जाता है। तो मेलानिन सिर्फ एक पिगमेंटेशन है। बहुत से बड़े बुजुर्ग का ये दावा रहता है कि pregnancy के दौरान जो nipple काला होता है तो उससे लड़का ही होता है, और बहुत से महिलाओं ने पाया है कि जिनके भूरे हैं उनको लड़की हुई है। तो दोस्तों, nipple का रंग काला क्यों होता है इसके बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया कि मेलानिन की मात्रा बढ़ने से आपका जो nipple का कलर है वो काला या भूरा होने लग जाता है। तो इससे बेबी जेंडर का कोई भी कनेक्शन नहीं है, वैज्ञानिक तौर पे भी इसकी कोई भी पुष्टि नहीं की गई है। Nipple के काले कलर से हम बिल्कुल पता नहीं कर सकते कि गर्भ में लड़का है या लड़की। ये सिर्फ एक हार्मोन चेंज की वजह से होता है और ये बहुत ही ज़्यादा नॉर्मल है। बहुत सी महिलाओं में ये बहुत ही ज़्यादा देखने को मिलता है और बहुत में बहुत कम देखने को मिलता है। तो आशा करती हूँ कि मैंने आपके डाउट क्लियर किए होंगे, और अगर आपकी कोई भी क्वेश्चन है तो comment सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई दूंगी। और बने रहे स्वस्थ रहें, भ्रम से दूर रहें। नमस्कार।